हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज कुछ plants और पॉट्स की Shopping की है, आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूँगी और इनके नाम और प्राइस भी शेयर करूँगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और मेरे channel gardening with Geet Kumar को बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप लोगों को मेरे प्लांट वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ अपना वीडियो। तो आज का जो सबसे पहला प्लांट है फ्रेंड्स, ये देखिए, सुख शांति का पौधा कहते हैं इस प्लांट को। जैसे तुलसी का पौधा घर में रखना बहुत शुभ माना जाता है, उसी तरह इन पौधों को रखने से भी कहते हैं घर में खुशियाँ आती है और सुख शांति बनी रहती है। और इन पौधों को जब भी आप ख़रीदते हैं तो इन पौधों को हमेशा जोड़े में ख़रीदा करें, क्योंकि जोड़े में लगाना बहुत शुभ माना जाता है। हालांकि दोनों, दोनों जो पौधे हैं दोनों का नाम सुख शांति ही है, लेकिन जोड़े से अगर ले तो एक सुख और दूसरा शांति के नाम से ऐसे करके ख़रीदते हैं लोग, तो बहुत शुभ माना जाता है। और ये कम्प्लीटली Outdoor Plants होते हैं। जितनी ज़्यादा धूप मिलती है इन plants को उतनी अच्छी ग्रोथ होती है इन plants की। इसके ऊपर मैंने केयर भी शेयर किया हुआ है कि इसकी देखभाल कैसे करें। और ये जो plants होते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा कड़ी धूप से इन पौधों को बचाने की ज़रूरत होती है, वरना ये plants ख़राब हो जाएंगे। और इन पौधों में फूल भी आते हैं, बहुत बड़े-बड़े नहीं आते, छोटे-छोटे फूल आते हैं, लेकिन बहुत अच्छा प्लांट है, आप लोग भी लगाएं। और ये एक प्लांट मुझे फिफ्टी रुपीज़ का मिला है, पचास रुपये का। और दो लिया मैंने तो सौ रुपये का पड़ा, फिफ्टी रुपीज़ ईच, पचास रुपये का एक। तो सुख शांति पौधा था ये। नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये देखिए, श्यामा तुलसी। अभी जो मैंने पिछली वीडियो शेयर की थी कुछ दिनों पहले आप लोगों के साथ Shopping वीडियो, उसमें मैंने हरी वाली जो तुलसी आती है वो मतलब प्लांट मैंने शेयर किया था। उसमें भी बताया था मैंने कि श्यामा तुलसी मैंने ली है, तो वो मेरा अभी ध्यान से हट गया है, तो मैं बाद में शेयर करूँगी, तो इसलिए मैंने ये वीडियो फिर से बनाया आप लोगों के लिए। और ये श्यामा तुलसी है। घर में हरी तुलसी और श्यामा तुलसी को रखना बहुत शुभ माना जाता है, बहुत पवित्र और शुभ पौधा माना जाता है। तो ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये मुझे फोर्टी रुपीज़ का मिला है, श्यामा तुलसी। ये देखिए, इसकी पत्तियां काली काली रंग की होती हैं और इन इसमें सीड्स डेवलप हो रहे हैं, बीज बन रहे हैं। ये जब पूरे पीले होके ब्राउन हो जाते हैं तो इसमें से बीज निकलते हैं काले काले छोटे छोटे से। तो आप गमले में ही डाल दें, किसी भी गमले में डाल दें तो अपने आप पौधे निकल आते हैं। और अगर आप इस प्लांट को बहुत हेल्दी बनाना चाहते हैं, बहुत बुशी घना बनाना चाहते हैं, तो इसके सीड्स को काट दिया करें। अभी मैं इसकी रिपोर्टिंग करने के कुछ दिनों के बाद इसके सीड्स को एक दो इंच नीचे से, जैसे कि अगर यहाँ पे सीड्स बने हैं फ्रेंड्स तो मैं यहाँ से इसकी कटिंग कर दूँगी इस जगह से। तो इसमें नए नए ब्रांचेस आएँगे और ये प्लांट कुछ दिनों के बाद बुशी हो जाएगा। तुलसी के पौधे के बारे में आप लोगों को पता ही होगा फ्रेंड्स कि ये सनलाइट बहुत पसंद करता है। कड़ी धूप में ना रखें, लेकिन हाँ आप कम से कम चार से पाँच घंटे की धूप इन प्लांट्स को मिलनी चाहिए, तभी ये प्लांट्स की ग्रोथ होती है। और पानी बहुत ज़्यादा ना दिया करें प्लांट्स में, क्योंकि मुझे बहुत सारी क्वेरीज आती हैं कि तुलसी प्लांट ख़राब हो रहा है तो ओवर वाटरिंग की वजह से ख़राब होता है या फिर कभी कभी कीड़े मकोड़ों की वजह से भी। तो इन बातों का ख्याल रखें और कोशिश करें कि मिट्टी के गमलों में ही प्लांट्स को लगाया करें, उसमें हेल्दी ग्रोथ होता है प्लांट का, ग्रोथ अच्छी होती है प्लांट्स की। नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये देखिए, इसे अम्ब्रेला प्लांट भी कहते हैं। ये शेफलेरा प्लांट है, इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं और वेरीगेटेड वैरायटी बहुत खूबसूरत लगती है, जिसमें पत्ते जो होते हैं, एक ही पत्ता आधा सफ़ेद होता है, आधा हरा होता है, बहुत खूबसूरत दिखता है ये। आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं इस प्लांट को। और सर्दियों में ये अपनी पत्तियां गिरा देता है। अगर पत्तियां गिरा भी देता है तो डरे नहीं, ये गर्मियों में ग्रो करने वाला प्लांट है। तो फिर से जब फरवरी या मार्च तक इसी अपनी ग्रोथ शुरू कर देता है। और अम्ब्रेला है, पूरी छतरी की तरह दिखता है फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत सुंदर लगता है, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। ये प्लांट मुझे एट्टी रुपीज़ का मिला है शेफलेरा। हालांकि नर्सरीज़ में बहुत सस्ते मिल जाएंगे ये प्लांट्स, लेकिन ये प्लांट बहुत थोड़ा सा बड़ा था और हेल्दी भी था, इसलिए मुझे लगा ठीक है एटी रुपीज़, क्योंकि अभी नर्सरी जाना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए यहीं से ले लिया मैंने। और दो मिट्टी के पॉट लिए हैं। अभी कुछ दिनों पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें भी मैंने बताया था फ्रेंड्स कि मैंने कुछ पाँच छः गमले ख़रीदे हैं, उसमें से कुछ में प्लांट्स लगा दिए हैं। तो ये दो गमले हैं, बारह इंच का गमला है ये देखिए। ड्रेनेज सिस्टम अच्छी है, प्लांट्स की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। अगर आपको कोई भी प्लांट आप लगाते हैं, चाहे वो इंडोर लगाएं Outdoor लगाएं, बेहिचक बेझिझक आप लगाएं अपने किसी भी प्लांट को मिट्टी के गमले में, बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। और पानी अगर ज़्यादा डाल भी देते हैं तो भी जो ज़्यादा पानी होता है वो गमला जो मिट्टी है गमले की वो सोख लेती है अपने अंदर। तो इस तरह से ये प्लांट को मरने से भी बचा लेता है और प्लांट हेल्दी ग्रो करता रहता है। तो ये ख़ास बात होती है मिट्टी के गमले की। और गर्मियों में प्लांट को ठंडक भी पहुंचाता है ये। जैसा कि आप लोग को पता होगा फ्रेंड्स, मिट्टी बहुत जल्दी ठंडी भी हो जाती है और जो मिट्टी के गमले होते हैं जल्दी गर्म नहीं होते हैं। तो ये ख़ास बात है, प्लांट्स के लिए अच्छा रहता है। तो यही आज का हमारा प्लांट वीडियो था। और ये गमला जो है फ्रेंड्स मुझे सत्तर रुपये का एक मिला है। तो यही आज का हमारा प्लांट वीडियो था। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। आया हो तो लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें बेल आइकन दबाकर, ताकि मेरे सारे प्लांट वीडियोस की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे।
मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में friends. Till then bye, take care.